नमस्कार and welcome to BYJU'S Exam Prep. This is first January, साल का पहला दिन है। हालांकि बहुत सारे बच्चे, मुझे ऐसा लगता है कि आप आज के दिन में शायद पढ़ाई नहीं कर रहे हो, पर फिर भी मैं आपके सामने आ गया हूँ एक नए वीडियो के साथ, जिसमें बहुत ज़्यादा एकेडमिक्स की बात नहीं करेंगे। हम लोग एक इंटरेस्टिंग पर्सनालिटी के बारे में बात करने जा रहे हैं जिसका नाम है सूबेदार neeraj chopra जी। गाइस, आपको पता है हम लोग Indian of the year basically awards दे रहे थे। इससे पहले वाली वीडियो में हम सुब्रमण्यम जयशंकर जी के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। आज के वीडियो में चलिए हम लोग neeraj chopra, जो कि ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स में एक इंडिया का नाम रोशन करते हुए पूरे विश्व में नाम बना चुका है, उनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने की कोशिश करते हैं। एंड ये जानने की कोशिश करते हैं कि 2022 के सन में वो कौन-कौन से ऐसे रिकॉर्ड्स को तोड़ के सक्षम हुए हैं इस अवार्ड को जीतने में। Guys, about his early life अगर बात करें तो पानीपत हरियाणा से बिलोंग करते हैं, एक बहुत ही यंग एंड पुअर फैमिली में। उसके बाद बचपन से ही उनको ट्रैक एंड फील्ड इवेंट्स में बहुत रुचि था एंड इसी को आगे बढ़ाते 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 आज इंडिया का एक ऐसा आ, लड़का भी ओलंपिक मेडल जीत के ला सकता है देश के लिए, सही में एक बहुत ही गर्व की बात है। इस मेडल के पीछे बहुत बड़े-बड़े स्पोर्ट्समैन ने पहले भी कोशिश करी थी, जैसे पीटी उषा हो जाए या मिल्खा सिंह जी हो जाए, बट वो लोग कहीं ना कहीं सक्षम नहीं हुए थे। But this guy has brought the Olympic gold medal for all of us. Guys, इसके बारे में यही कहना चाहता हूँ कि neeraj chopra ji gold medal at Tokyo Olympics 2020, ठीक है, and India second individual Olympic gold medal after the shooter Abhinav Bindra. तो अभिनव बिंद्रा जी जो है एंड उसके बाद इंडिविजुअल लेवल पे neeraj chopra जी ने ही इस फीट को अचीव किया है। बहुत बड़े-बड़े खिलाड़ियों को पीछे छोड़ के neeraj chopra जी ने अपना नाम सही में बना चुके हैं। खैर ये तो पहले की बात है, बट 2022 सन में क्या-क्या चीज़ उन्होंने अचीव किया उसके बारे में भी हम लोग देखने जा रहे हैं। बट उससे पहले ये देखिए कि neeraj chopra जी को अर्जुना अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था 2018 सन में। अर्जुना अवार्ड जो कि इंडिया का स्पोर्टिंग डोमेन में सेकेंड हाईएस्ट ऑनर है इस देश का। सबसे पहला आपको पता है ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, उसके बाद अर्जुना अवार्ड दिया जाता है outstanding achievement in sporting careers में। तो ये भी उनके खाते में है। उसके बाद अगर 2022 सन की बात करें तो शुरुआत में सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा neeraj chopra पावो नुर्मी गेम्स 2022 में ये करी गई थी इन टुर्कू फिनलैंड, ठीक है। जून 14 में Chopra wins the silver medal with a new personal best record, ठीक है। पर्सनल बेस्ट उनको रिकॉर्ड तो तोड़ ही नहीं सकते, ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत चुके हैं तो उनका रिकॉर्ड तोड़ने के लिए वो खुद ही आगे आते हैं। तो खुद की रिकॉर्ड तोड़ते हुए 89.3 मीटर्स का ये जैवलिन थ्रो थ्रो करते हैं, एक नया नेशनल रिकॉर्ड भी सेट करते हैं। उसके बाद अगर 2022 सन की बात करें तो Chopra with the throw of 88.13, ठीक है, ये उनका फोर्थ अटेम्प्ट में हुआ था ओरेगन, जो कि यूएस का ही एक स्टेट है, वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में सेकेंड मेडल, ठीक है, India's only second medal at World Athletics Championship लाने में सक्षम होते हैं एंड यहाँ पे सिल्वर मेडल वो लाने में सक्षम होते हैं। उसके बाद अगर बात करें the medal tally is not yet over 2022 सन में, ठीक है, थोड़ा बहुत इंजरी के वजह से वो कॉमनवेल्थ गेम्स से basically he was dropped out, ठीक है, बट फिर भी, ठीक है, later on he goes on in August 26 2022 में लोसैन में डायमंड लीग के चैंपियनशिप में वो compete करते हैं एंड भारत के लिए गोल्ड के बाद डायमंड मेडल भी लाके दिखाते हैं। 89.09 मीटर्स की क्वालिफिकेशन थी एंड ज्यूरिक की फाइनल में वर्ल्ड चैंपियनशिप में बुडापेस्ट ये पार्टिसिपेट करते हैं एंड सारे देश और दुनिया को हैरान करने के सक्षम होते हैं। सितंबर 8 में इसका रिजल्ट आता है। Neeraj Chopra won the 2022 Diamond League final also Zurich में। तो यहाँ पे देख सकते हो जैसे कि यहाँ पे लोसैन में इस लीग का क्वालिफायर होता है, ज्यूरिक में फिर जाके फाइनल होता है एंड फाइनल में भी ये with the best throw of 88.44 metres में ही became the first Indian to do so. छाती फाड़ के फिर चिल्लाते हैं neeraj chopra जी एंड भारत के लिए ऐसे गौरव और गर्व का मोमेंट्स लेके आते हैं। तो यहाँ पे लिख देख सकते हो एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया भी ट्विटर पोस्ट करते हैं gold silver done, now he gives a 24 carat diamond to India also. तो गोल्ड सिल्वर सारा चीज़ खत्म हो गया था ले दे दे के, तो अभी डायमंड लीग में भी वो भारत के लिए फिर से डायमंड 24 कैरेट का डायमंड ला के देते हैं। तो इस वजह से हम लोग ने इस साल में neeraj chopra जी को चुना एंड आई थिंक 2022 सन में उनका जो प्रदर्शन था वो सही में एक शॉकिंग था। और आप लोग भी गए इस मेहनत करते जाइए इसके रिगार्डिंग एंड एक तरीके से आप मेरे टेलीग्राम आईडी को ज्वाइन कर सकते हो for any further updates and this is our achievers की आर्मी। आशा करता हूँ आपके न्यू ईयर शुभ जा रहा है। I will see you there in some other video. Until then take care and जय हिंद।